लेकिन पृथ्वीपुर वालों, एक बार केवल अनिता भाभी जीती थी, उसके अलावा इस विधानसभा क्षेत्र से कभी भारतीय जनता पार्टी नहीं जीती। इस बार इतिहास बदल दो। मैं तुम्हें विश्वास दिलाता हूं, मैं विकास का नया इतिहास रच के आपको दिखाता हूं।
यही अपील शिवराज सिंह चौहान ने पृथ्वीपुर की जनता से की है। मौका था पृथ्वीपुर विधानसभा उपचुनाव के लिए भाजपा प्रत्याशी शिशुपाल यादव के नामांकन का। शिशुपाल के नामांकन के मौके पर प्रदेश भाजपा ने बड़ी ताकत दिखाई। प्रदेश के मुखिया शिवराज सिंह चौहान, भाजपा अध्यक्ष वी डी शर्मा, कैबिनेट मंत्री गोपाल भार्गव के साथ ही चिकित्सा स्वास्थ्य मंत्री विश्वास सारंग सभी एक मंच पर नजर आए। सूबे के मुखिया और कैबिनेट मंत्रियों का नामांकन में शामिल होना बताता है कि पृथ्वीपुर भाजपा के लिए कितना अहम है। शिवराज लोगों से एक बार मौका देने की अपील कर रहे हैं। नामांकन के पहले शिवराज सिंह ने मंडी परिसर में एक बड़ी जनसभा को संबोधित भी किया, जहां मुख्यमंत्री ने कांग्रेस को आड़े हाथों लिया। कहा कि पृथ्वीपुर में चालीस साल से एक ही शख्स काबिज है, अब उनका बेटा आ गया। अगर इस बार नहीं जागे तो तीस साल तक सब कुछ भूल जाना।
चलना है तो कांग्रेस में चलता है। ये भारतीय जनता पार्टी है। देखो एक तरफ कांग्रेस वंशवाद की प्रतीक और एक तरफ भारतीय जनता पार्टी। चाहे रैगांव देख लो, चाहे खंडवा देख लो, भारतीय जनता पार्टी ने वंशवाद को प्रश्रय नहीं किया, कार्यकर्ता को सम्मान देने का काम किया। और यहाँ कांग्रेस क्या कर रही है? कितने तीस एक साल, कितने चालीस साल, चालीस साल और फिर आगे भैया तो बाकी क्या करेंगे बता दो, क्या करेंगे? मैं तो कांग्रेस को कोई कहना चाहता हूँ, वो नहीं है। और ये भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता ये ना सोचे कि टिकट शिशुपाल को मिला है। मैं सचमुच में कह रहा हूं, मैं आपको वास्तविकता बता रहा हूं। इस बार आप चूक गए तो आप तीस साल से भूल ही जाना कि कोई विधायक बना था
सी एम ने कहा, वंशवाद सिर्फ कांग्रेस में चलता है, बी जे पी में नहीं। वहीं उन्होंने कहा, गड़बड़ी करने वालों को नौकरी नहीं करने देंगे। पृथ्वीपुर की जनता से अपील करते हुए शिवराज ने कहा कि इस बार इतिहास बदल दो, मैं विकास का नया इतिहास बदल कर दूंगा।
और खाने दो, खाते रहे और खाने दिया। आज मैं आपसे कह के जा रहा हूं, प्रधानमंत्री जी ने मेरे कह दिया है और उन्हीं के कदमों के नक्शों पर हम चलते हैं, ना खाएंगे और ना खाने देंगे। जो जनता का हक मारे।
साहब सुन ले, उसको मैं नौकरी करने के लायक नहीं रहने।
दरअसल पृथ्वीपुर सीट पर दो हज़ार अठारह विधानसभा चुनाव में कांग्रेस के बृजेंद्र सिंह राठौर ने जीत दर्ज की थी। अप्रैल दो हज़ार इक्कीस में कोरोना के कारण उनका निधन हो गया। इसी कारण इस सीट पर उपचुनाव हो रहे हैं। बीजेपी इस बार यहां से किसी भी सूरत में जीत चाहती है। पंजाब केसरी के लिए निवाड़ी से कृष्णकांत बिरथरे।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई video की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये video Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।